हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप लोग फ़ोनपे चलाना चाहते हैं, आपके पास एटीएम कार्ड नहीं है, तो कैसे आप लोग फ़ोनपे अकाउंट बना सकते हैं, सिर्फ अपने आधार कार्ड से ही फ़ोनपे को चला सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आप सबको दिखाऊंगा, मैं फ़ोनपे एप्लीकेशन का यूज़ करता हूँ। यहाँ पर मैंने अपना बैंक अकाउंट भी ऐड किया हुआ है। मैं आपको दिखाऊंगा बैंक अकाउंट्स वाले ऑप्शन के ऊपर जैसे ही क्लिक करूँगा, देख सकते हैं मेरा एक पंजाब नेशनल बैंक और बैंक ऑफ बड़ौदा दो अकाउंट ऐड है। तो मैं क्या करूंगा, आप सबको बताऊंगा कि कैसे आप लोग फ़ोनपे चला सकते हैं बिना एटीएम कार्ड के। तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले मैं अपने फ़ोनपे एप्लीकेशन का जो डाटा है उसको क्लियर करूंगा और स्टार्टिंग से आप सबको फ़ोनपे अकाउंट क्रिएट करके दिखाऊंगा। तो स्टोरेज में जाऊंगा और यहाँ से देख सकते हैं नीचे आपको क्लियर डाटा का ऑप्शन दिखेगा, इसके ऊपर क्लिक करके मैं इसको क्लियर कर लेता हूँ। अब यहाँ पर डाटा क्लियर करने के बाद दोस्तों दोबारा से मैं फ़ोनपे एप्लीकेशन को ओपन करूँगा। जैसे ही फ़ोनपे एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर देख सकते हैं फ़ोनपे एप्लीकेशन ओपन हो रहा है। अब दोस्तों यहाँ पर एप्लीकेशन का जो इंटरफेस रहेगा तो कुछ इस तरीके से आपके सामने आ जाएगा। अब दोस्तों आपको यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर डालना है। मोबाइल नंबर आप लोग वही डालिएगा जो मोबाइल नंबर आपके बैंक में लिंक रहेगा, क्योंकि बैंक अकाउंट ऐड करते टाइम आपको उसी मोबाइल नंबर की ज़रूरत पड़ेगी। और दोस्तों आपके फ़ोन में वही नंबर वही सिम लगा रहना चाहिए, तभी आपका जो फ़ोनपे अकाउंट है क्रिएट हो पाएगा। तो इसके लिए करना क्या है, मैं अपना मोबाइल नंबर डाल देता हूँ। अब दोस्तों जैसे ही मोबाइल नंबर डाल देंगे आप, तो आपको यहाँ पर प्रोसीड के ऊपर क्लिक करना होगा। जैसे प्रोसीड के ऊपर क्लिक करेंगे तो पहले से मेरा जो फ़ोनपे अकाउंट है वह बना हुआ है, तो मुझे यहाँ पर पासवर्ड एंटर करने का ऑप्शन आ रहा है। लेकिन यहाँ पर मैं क्या करूँगा, जब आप लोग पहली बार आएंगे तो ओटीपी से आपका जो अकाउंट है लॉगिन हो जाएगा। तो मैं यहाँ पर ट्राई अनदर वे के ऊपर क्लिक करता हूँ और लॉगिन विथ ओटीपी, यहाँ पर देख सकते हैं लॉगिन विथ ओटीपी का ऑप्शन आ रहा है, तो इसके ऊपर मैं क्लिक कर दूँगा। अब मेरे नंबर पर ओटीपी जाएगा और ओटीपी ऑटोमेटिक यहाँ पर वेरीफाई हो जाएगा। और देख सकते हैं आपको परमिशन अलाउ करना पड़ेगा, तो आप लोग परमिशन अलाउ कर दीजिएगा। और यहाँ पर अलाउ के ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे तो थोड़ा सा वेट करना है। लोडिंग योर फ़ोनपे अकाउंट, आपका जो फ़ोनपे अकाउंट है यहाँ पर लॉगिन हो जाएगा और आपको यहाँ पर आपके कॉन्टैक्ट का परमिशन देना होगा। तो देख सकते हैं दोस्तों मेरा जो फ़ोनपे अकाउंट है वो सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका है। अब दोस्तों आप लोग भी अपना जो अकाउंट है फ़ोनपे पर वह बना सकते हैं। अब क्या करना है, आपको अपना बैंक अकाउंट ऐड करना है। तो बैंक अकाउंट ऐड करने के लिए साइड में आपको अपने प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करना होगा। अब जैसे प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपको यहाँ पर बैंक अकाउंट का एक ऑप्शन दिखेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। ऑलरेडी मेरा देख सकते हैं दो बैंक अकाउंट ऐड है। आपको क्या करना है, जो भी बैंक अकाउंट ऐड करना होगा आपको यहाँ पर आपको ऐड बैंक अकाउंट का ऑप्शन दिखेगा। जब पहली बार आएंगे, मैंने पहले से अपना बैंक अकाउंट ऐड कर लिया है तो मुझे ऐड न्यू बैंक अकाउंट का ऑप्शन आ रहा है। आप लोग ऐड बैंक अकाउंट के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने भी सेम इसी तरीके का ऑप्शन आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं पॉपुलर बैंक्स में आपका State Bank of India, Punjab National Bank, Bank of Baroda, Airtel Payments Bank, आपका HDFC bank, Canara bank और भी बैंक हैं, तो आप लोग यहाँ से अपना बैंक सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ से बैंक सिलेक्ट करने में प्रॉब्लम हो रही है तो आप यहाँ से नीचे स्क्रॉल करेंगे तो बहुत सारा बैंक है, जिस भी बैंक में आपका अकाउंट रहेगा आप अपना बैंक सिलेक्ट कर लीजिएगा। इसके अलावा दोस्तों आपको ऊपर सर्च बाय बैंक नेम, आपको अपना बैंक अगर सर्च करना है तो आप लोग यहाँ पर सर्च भी कर सकते हैं। देख सकते हैं अगर आपका बैंक यहाँ पर अपने बैंक का नाम डालेंगे तो आपका जो बैंक रहेगा नीचे आ जाएगा। तो मैंने अपना बैंक अकाउंट तो ऐड कर लिया है, मेरा दो अकाउंट था, दोनों मैंने ऐड कर लिया है। तो क्या करना है, आपको बैंक अकाउंट ऐड करने के बाद अपने बैंक के ऊपर क्लिक करना होगा। अब दोस्तों जैसे ही बैंक के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा यूपीआई पिन का। देख सकते हैं यहाँ पर यूपीआई पिन का ऑप्शन दिख रहा है। आपको यहाँ पर मेरे वाले यूपीआई पिन वाले ऑप्शन में रीसेट और चेंज का ऑप्शन दिख रहा है, लेकिन जब आप पहली बार आएंगे तो आपको यहाँ पर सेट यूपीआई पिन का ऑप्शन दिखेगा। जैसा कि यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, मेरे बैंक ऑफ बड़ौदा का मैंने यूपीआई पिन नहीं बनाया है तो मुझे सेट यूपीआई पिन का ऑप्शन दिख रहा है। तो मैं अपने पंजाब नेशनल बैंक का जो यूपीआई पिन है उसको रीसेट के ऊपर क्लिक करके दूसरा यूपीआई पिन बनाऊंगा। तो मैं रीसेट के ऊपर क्लिक करता हूँ और दोस्तों जैसे रीसेट के ऊपर मैंने क्लिक किया तो यहाँ पर देख सकते हैं set UPI pin using Aadhaar और डेबिट या एटीएम कार्ड। तो आपको यहाँ पर आधार नंबर का यूज करके भी यूपीआई पिन बनाने का ऑप्शन दिया जा रहा है। तो आप लोग आधार वाला ऑप्शन जो इसको यहाँ पर टिक कर लगा होगा, आप लोग उसको यहाँ से ऐसे करके आप लोग प्रोसीड के ऊपर क्लिक कर दीजिएगा। अब जैसे ही आप लोग प्रोसीड के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपके आधार कार्ड का जो पहला छह अंक होगा उसको डालने के लिए आ जाएगा। तो मैं अपने आधार कार्ड का जो पहला छह अंक है उसको डाल देता हूँ। अब जैसे ही आप लोग अपने आधार कार्ड का पहला छह अंक डाल देंगे तो आपको यहाँ पर प्रोसीड के ऊपर क्लिक करना होगा। अब दोस्तों प्रोसीड के ऊपर क्लिक करते ही आपको परमिशन दे देना है एसएमएस का, तो आपका जो एसएमएस रहेगा वो वेरीफाई हो जाएगा। आपके आधार कार्ड पर ओटीपी आएगा और यहाँ पर देख सकते हैं ओटीपी मेरा वेरीफाई हो चुका है। अब यहाँ नेक्स्ट के ऊपर मैं क्लिक करूँगा, फिर दोबारा से देख सकते हैं मेरे बैंक का भी ओटीपी यहाँ पर वेरीफाई हो चुका है। तो मैं फिर से नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करूँगा और मेरे सामने देख सकते हैं यहाँ पर आ चुका है यूपीआई पिन सेट करने का option, reset UPI pin set six digit UPI pin. मतलब दोस्तों मुझे अपने छः अंकों का यूपीआई पिन बनाने का ऑप्शन आ चुका है। तो मैं अपना यूपीआई पिन बना लेता हूँ। अब दोस्तों जैसे यूपीआई पिन बना लेंगे फिर आपको नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है, फिर दोबारा से आपको वही यूपीआई पिन डाल करके कन्फर्म कर देना है। अब दोस्तों जैसे यूपीआई पिन दोबारा से डाल देंगे फिर आपको नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है, थोड़ा सा वेट करना है, आपका जो यूपीआई पिन रहेगा सक्सेसफुली सेट हो जाएगा। देख सकते हैं यूपीआई पिन सक्सेसफुली सेट, आपका जो यूपीआई पिन है सक्सेसफुली सेट हो जाएगा। आप अपने आधार कार्ड से यूपीआई पिन बना करके फ़ोन पे चला सकते हैं। अब दोस्तों क्या करना है, आपको चेक बैलेंस के ऊपर क्लिक करना है, आप अपने अकाउंट का बैलेंस भी चेक कर सकते हैं। तो चलिए मैं अपना यूपीआई पिन डाल देता हूँ।
और दोस्तों यहाँ पर जैसे मैंने यूपीआई पिन डाल दिया तो लोडिंग बैलेंस आ चुका है और मेरे अकाउंट में जितना भी बैलेंस है यहाँ पर अवेलेबल बैलेंस मुझे दिखाई दे रहा है। तो इस तरीके से दोस्तों आप लोग अपने बैंक में आधार कार्ड से भी यूपीआई पिन बना करके फ़ोनपे अकाउंट क्रिएट करके फ़ोनपे चला सकते हैं। अगर आपको किसी के पास पैसा ट्रांसफ़र करना है तो आप लोग उसका मोबाइल नंबर डाल करके पैसा भेजना चाहते हैं तो टू मोबाइल नंबर का ऑप्शन दिख रहा है आपको यहाँ पर, आप इसके ऊपर क्लिक करके पैसा भेज सकते हैं। अगर आपको किसी के बैंक अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र करना है तो टू बैंक का ऑप्शन दिख रहा है, इसके ऊपर क्लिक करके पैसा भेज सकते हैं। अगर आपका दो अकाउंट है, जैसे कि मेरा बैंक ऑफ बड़ौदा और पंजाब नेशनल बैंक है, अगर एक बैंक से पैसा दूसरे बैंक में ट्रांसफ़र करना है मुझे तो यहाँ पर लिखा हुआ है टू सेल्फ अकाउंट, मतलब आप अपने एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में पैसा आसानी से भेज सकते हैं। इसके अलावा आपको चेक बैलेंस और नीचे आपको रिचार्ज, बिल पेमेंट्स वगैरह करने के लिए भी बहुत सारा ऑप्शन दिख रहा है। तो आप लोग फ़ोनपे अकाउंट क्रिएट करके इन सभी फीचर का यूज कर सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों अगर आप लोगों को फ़ोनपे अकाउंट बनाना है, आपके पास एटीएम कार्ड नहीं है, तो बहुत आसानी से सिर्फ आप अपने आधार कार्ड का यूज करके यूपीआई पिन बना सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको यूपीआई पिन बनाने में, बैंक अकाउंट ऐड करने में या फ़ोनपे अकाउंट क्रिएट करने में किसी तरीके का कोई भी प्रॉब्लम आता है तो आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पर कांटेक्ट कीजिएगा और मैं आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूंगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक पर, तब तक के लिए टेक केयर।